नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हर तरफ से मुसीबतों में घिरने के बाद आखिरकार सीएम अरविंद केजरीवाल को भगवान की याद आ ही गई, उनकी भक्ति जाग उठी है, तभी तो हनुमान जी को खुश करने की कोशिश में लगे हुए हैं। जी हां, अयोध्या में 22 जनवरी को होने जा रहे राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर आम आदमी पार्टी ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसको जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे, क्योंकि यकीन कर पाना मुश्किल है, लेकिन ये सच है। आपके नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण पूरे देश के लिए गर्व और खुशी की बात है, इसके लिए पूरे देश को बधाई देता हूं। साथ ही आम आदमी पार्टी की तरफ से मंगलवार को दिल्ली की अलग-अलग विधानसभाओं में सुंदरकांड का भव्य आयोजन किया जाएगा, जिसमें पार्टी के सभी विधायक और पार्षद भी शामिल होंगे। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या केजरीवाल के कांग्रेस से दूर भागने का या ईडी की कार्रवाई से बचने का कोई ये प्लान है? इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या प्लान क्या है आखिर केजरीवाल का?
देखिए, बचपन में जब बच्चों को डर लगता था तो बड़े बुजुर्ग माँ पिताजी दादा दादी कहते थे कि डर लगे तो हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दो। तो ये हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दिया। लेकिन ये डरपोक अबोध बालक नहीं है, ये तो गिरगिट से भी ज्यादा रंग बदलने में माहिर खिलाड़ी है केजरीवाल। आज इसको गर्व हो रहा है कि अयोध्या में रामलला का मंदिर बन रहा है। इन लोगों ने तो दिल्ली में घूम घूम में के प्रचार करने के दौरान ये मनीष सिसोदिया जेल गया हुआ है, ये संजय सिंह जेल गया हुआ है, ये केजरीवाल जाएगा। ये लोग घूम घूम के कहते थे कि अयोध्या में मंदिर की क्या जरूरत है, इस देश को मंदिर की जरूरत है या स्कूल की जरूरत है, इस देश को मंदिर की जरूरत है या हॉस्पिटल की जरूरत है। मैं तो ये चाहता हूं, आम आदमी पार्टी ये चाहती है कि वहां पे हॉस्पिटल बना दो। और देखिए इस बेईमान को, बहुत गर्व की बात है। और चार दिन पहले तो ये गर्व नहीं था, अचानक से गर्व की बात कैसे हो गई?
सवाल तो यही है।
तो आप समझिए कितना, मैं क्यों कह रहा हूं कि गिरगिट की तरह रंग बदलने वाला, कोई नहीं जा रहा उधर। इंडी गठबंधन के सारे लोग जो लोग रहेंगे वहां कोई नहीं जा रहा इधर। अब।
पहली चीज, पहली चीज ये, ये 18 तारीख को करेगा सुंदरकांड। हाँ, अरे भाई सुंदरकांड नहीं चाहिए, ईडी के पास जाओ, वहां तुम्हारे कांड का हिसाब किताब मांगा जा रहा है, तुम यहां सुंदरकांड करवा रहे हो। 18 तारीख को तो ईडी ने बुलाया है तुम्हारी चोरी को, चोरी के ऊपर सवाल जवाब करने के लिए। वो चोरी जिसे सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि 338 करोड़ रुपए का घोपला हो चुका, और ये मनीष सिसोदिया को हम बेल इसलिए नहीं दे रहे कि ये तो मास्टर प्लानर है। और ये भी कहा था कि आम आदमी पार्टी को आरोपी क्यों नहीं बना रहे हो। खर्च तो चुनाव के कैंपेन में हुआ, तो जहां जाना चाहिए वहां जा नहीं रहा, और जो अब तक नहीं करता आया है, देखिए ये कैसा आदमी है। तो मैंने कहा मैं गिरगिट की तरह चुनाव कैंपेन में जा रहा था, असेंबली का इलेक्शन था, एक दिन की कहानी है, एक दिन की कहानी। सवेरे वो गया ओखला। ओखला कहां? जहां पे वो गोलीकांड हुआ था, हिजबुल, अ, इंडियन मुजाहिदीन के टेररिस्टों को मारा गया था।
जी।
वो बाटला हाउस कांड आपको याद होगा, फिल्म वगैरह भी बनी है कि जो स्टूडेंट्स वगैरह जो है, और वहां छाती पीट रहा जैसे इसका भाई मर गया।
जी।
वो कह रहा है कि देखिए बहुत गलत हुआ, बाटला गोलीकांड जो हुआ, बच्चे इनोसेंट थे, स्टूडेंट थे, और ये आम आदमी पार्टी अकेली है जो इन बच्चों को इंसाफ दिलाने के लिए हम कोर्ट गए। क्योंकि वो कांग्रेस वाले कहते हैं कि भाई बाटला हाउस के बारे में जब सोनिया गांधी सुनी तो आंख से आंसू आने लग गए। ये इतने शातिर लोगों ने, दिक्कत क्या है कि लोगों को ये समझता है बेवकूफ। अब यहां मुसलमानों के बीच कह दिया कि हम न्याय दिलाएंगे, हाँ, कांग्रेस पार्टी और बाकी सब तो सिर्फ जुबानी बात कर रहे हैं, ये सिर्फ आम आदमी पार्टी है जो कानूनी लड़ाई लड़ रहा है। उस समय जो है वो वकील जो है प्रशांत भूषण, उस समय इसकी पार्टी में ही था, तब तक उसने मार्ग भगाया नहीं था, तो वो चला गया था। अब यहां कैंपेन हो गया, लंच के बाद कैंपेन जो है पालम विहार के साइड में, कहां? जहां इंस्पेक्टर मुकेश शर्मा का घर है। अब आप समझिए, बाटला हाउस हुआ, एनकाउंटर होता है, टेररिस्टों को मारा जाता है, टेररिस्ट की गोली से मुकेश शर्मा के वो शहीद होते हैं।
अब यहां सवेरे क्या बोल रहा है? यहां बोल रहा है कि बस हम ही लड़ रहे हैं, न्याय दिलवाएंगे। वो गलत तरीके से वो फर्जी इनकाउंटर में मारा गया है ना, और वही इस शाम में ये पहुंच रहा है वो पालम बिहार, मुकेश शर्मा के घर जाता है, बोलता है कि आपके बलिदान को पूरा हिंदुस्तान याद रखेगा, आपने टेररिस्टों को मारने में जो है शहीद। तो ये कैसा फ्रॉड है, ये कैसा फ्रॉड है ये। तो अभी ये बनवा रहा था वहां पे हॉस्पिटल और अभी कर रहा है गर्व, लेकिन क्यों कर रहा है? ये तो कहानी मैंने बता दी। ये हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल, इसको पकड़ना समझना बड़ा मुश्किल है। और जो पकड़ सकते हैं, बोल सकते हैं, बता सकते हैं, वो मीडिया वालों को मुंह में पैसा दे दिया है। वो चल रहा है एडवर्टीजमेंट, वो रंगला पंजाब बनाएंगे, आम आदमी पार्टी का एड चल रहा है वहां से, तो कोई टेलीविजन वाला गलती से भी मुंह नहीं खोलता है, कोई भी कुछ कर देगा उसको एडवर्टीजमेंट बंद कर देगा। माल सबको चाहिए। अब कहानी समझने की है। अभी ये खड़गे और राहुल गांधी से बात करके आया। पंजाब में मुस्लिम वोटर्स नहीं है, पंजाब में मुस्लिम वोटर्स बहुत ही कम है, उसका कोई माने मतलब नहीं है। और जहां कहीं भी है ये, वहां पे दिल्ली इंपॉर्टेंट है। तो ये कह दिया भाई पंजाब में लड़ना ही है अकेले अकेले, माने गठबंधन भी वो वैसे ही तिकड़मबाजों का गठबंधन है ये। आम आदमी पार्टी कांग्रेस पार्टी में गठबंधन होगा, लेकिन पंजाब में ये आपस में एक दूसरे से लड़ेंगे और दिल्ली में सट जाएंगे एक दूसरे से। तो यहां भी इसने बदमाशी कर दिया। और कांग्रेस पार्टी में तो मूर्खों का, मूर्खों की भीड़ लगी हुई है, माने एक से एक आप केजरीवाल को प्ले करने दे रहे हो और नाश होगा कांग्रेस का ही। ये जितनी इंडी गठबंधन वाले जो है वो चुनाव के बाद मेरी इस बात को याद रखिएगा, ये लोग कांग्रेस पार्टी को बर्बाद करके खत्म कर देंगे। तीस सीट पे जाकर के खत्म हो जाएगी कांग्रेस पार्टी दो हज़ार चौबीस के चुनाव में। तो उस तरह के कॉम्प्रोमाइज कर रही है। तो दिल्ली में इसने कहा कि चार और तीन का बंटवारा कर लेते हैं, तीन सीट आप लड़ो। और कुछ खबर आई आ रही है कि कांग्रेस वाले मान भी गए हैं, माने मती मारी गई है। पिछली बार पांच या छह जगहों पे कांग्रेस पार्टी सेकंड नंबर पे थी, तो आप सेकंड नंबर पे हो तो सबसे बड़े चैलेंजर आप ही हो, तो कम से कम छह नहीं पांच जगह तो लड़ते हैं,
जी।
पांच खुद लेते हैं, कहते कि भाई हम सेकंड पोजीशन पे है।
तो नहीं, खुद को बर्बाद कर लेना है, राहुल गांधी ने तय कर लिया है तो भाई ठीक है, तीन और चार के ऊपर एग्री कर गया, तो तीन पे एग्री कर गया, तो तीन पे एग्री भी किया तो कौन कौन से सीट पे? ये नॉर्थ ईस्ट, शीला दीक्षित जहां से लड़ती थी, ये मनोज तिवारी वाला,
हम्म।
और वो पूरा का पूरा इलाका, ये जो भजनपुरा, मुस्तफाबाद, ये जो मुस्लिम इलाका, मुस्लिम सबसे ज्यादा उसी में, तो मुस्लिम वोटर जहां पे इंपॉर्टेंट है वो क्या किया, कांग्रेस पार्टी को दे दिया। दूसरा ईस्ट दिल्ली, यहां लवली लड़ेगा। ये सब पहले पहली खबर हम लोग दे रहे हैं, आगे जब घोषणा होगी तो ध्यान दीजिएगा। अब ईस्ट दिल्ली में जो नया ये हुआ तो ओखला, ये शाहीन बाग वगैरह सब जो है मुस्लिम, और आपका जो शाहदरा के पास वेलकम वगैरह जो इलाका है, सीलमपुर वगैरह, ये सब ईस्ट दिल्ली में, तो वो भी छूटा। और तीसरा मुस्लिम इलाका है ये चांदनी चौक, पुरानी दिल्ली, वहां माकन साहब लड़ेंगे, शीला दीक्षित के बेटे लड़ेंगे नॉर्थ ईस्ट से, लवली लड़ेगा इधर से, और वो माकन साहब वहां से चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस पार्टी ने ये तय कर लिया। अब जैसे ही ये डील फाइनल हो गया कि भाई इसकी बाद में घोषणा कर देंगे ये तीन फाइनल, मतलब अब दिल्ली में जो बाकी चार सीटें हैं उसमें मुस्लिम का रोल नहीं है, तो हमको अपीस करने की आवश्यकता नहीं है। जहां चार हम जीत रहे हैं जीत जाएंगे। कैसे जीतेंगे? तो सुंदरकांड करके है, है ना, कि हम मंदिर के विरोधी नहीं है, हम जो है राम भक्त हैं, हनुमान भक्त हैं। तो ये तमाशा आप देखिए कैसे इसने मुसलमानों को भी मूर्ख बनाया और हिंदुओं को भी मूर्ख बना रहा है। और मजेदार बात क्या है, लोग मूर्ख बनेंगे भी। ये इस आदमी की चतुराई है, ये बार बार हर बार लोगों को मूर्ख बना देता है, और पब्लिक ऐसी बेवकूफ है जो बेवकूफ बनने को जो है बैठे हुए, हाँ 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 ठीक है, अभी कहेगा देखिएगा अभी कि राम मंदिर बन जाएगा तो सारे बुजुर्गों को ले जाएंगे, आपका बेटा लेकर के जाएगा। क्यों? उसको लड़ना नहीं है मुस्लिम इलाकों में, मुस्लिम इलाकों में लड़ना ही नहीं है। और अभी आप पलट दो, कांग्रेस पार्टी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दे कि ये तीन सीट भी जो है केजरीवाल लड़ेगा, ये इमीडिएटली जो है वो सारा प्रोग्राम चेंज कर देगा। ये कहानी है। लेकिन कांग्रेस पार्टी की तो इतनी बुद्धि होती तो आज ये हाल होता है। प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसे नहीं कहा था, अरे मूर्खों के सरदार, ऐसे नहीं है, ये तो चैंपियन है मूर्खता में ये लोग। बस पलट दो, कह दो भाई वह चार और तीन ठीक है, चार पे तुम लड़ना, तीन पे ही हम लड़ेंगे, लेकिन तीन में बता देता हूं कहां कहां लड़ेंगे। और ये तीन सीट जो है मुस्लिम इलाकों वाला वो आप दे दो केजरीवाल को, इमीडिएटली अभी जो है वो कलमा पढ़ना शुरू कर देगा। ये इस तरह का गिरगिट है, इसलिए मैंने कहा रंग बदलने में ये इतना बड़ा माहिर चतुर खिलाड़ी है। तो आप देखिए दिल्ली के लोग जो है अब करेंगे सुंदरकांड, लेकिन इस कांड से काम नहीं चलेगा केजरीवाल। तुम्हारे कांड की पोल पट्टी जो है खुलेगी ईडी के दफ्तर में।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो वजह चाहे कोई भी हो, आखिरकार दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को हनुमान जी की भक्ति याद आ ही गई, भगवान का सहारा लेना ही पड़ा। अब देखने वाली बात यह है कि केजरीवाल का ये प्लान कितना सक्सेस होता है। फिलहाल सबसे बड़ा सवाल में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।